स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel all in one TT में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ सभी शिक्षकों के लिए महत्वपूर्ण सूचना शिक्षा विभाग की तरफ से जारी किया गया है नया लेटर। 30मार्च की ये बड़ी खबर है। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं संबंधित संपूर्ण सूचना को। उससे पहले जो इस चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपके जिले से संबंधित शिक्षा विभाग से जुड़ी हुई कोई भी बड़ी छोटी अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। जैसा कि आप सभी तमाम शिक्षकगण ये जानते हैं कि शिक्षा विभाग में प्रतिदिन बहुत प्रकार की नई नई लेटरें जारी की जाती है, तो उन लेटरों से संबंधित सारी जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल से जरूर जुड़े। तो फ्रेंड्स, बढ़ते वीडियो की तरफ और जानते हैं संबंधित सूचना को। आप देख सकते हैं कि ये जो लेटर है वो उनतीस तीन चौबीस की तिथि में देर शाम को प्रकाशित की गई है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये जो लेटर है कार्यालय जिला शिक्षा पदाधिकारी नालंदा शाखा माध्यमिक शिक्षा प्रेषक जिला शिक्षा पदाधिकारी नालंदा सेवा में सभी प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक, मध्य माध्यमिक, उच्च मध्य माध्यमिक प्रोजेक्ट बालिका उच्च विद्यालय नालंदा बिहार शरीफ दिनांक उनतीस तीन दो हज़ार चौबीस। विषय जो है विद्यालयों में पठन पाठन की व्यवस्था सुदृढ़ करने हेतु वर्ग संचालन में सभी शिक्षकों के सहयोग लेने के संबंध में। महाशय, उपर्युक्त विषयक अंकित करना है कि जिले के लगभग सभी विद्यालयों में बीपीएससी टीआरई वन एवं टीआरई टू से पर्याप्त शिक्षकों की नियुक्ति की गई है, किंतु अभी भी कुछ विद्यालयों द्वारा कुछ विषय या वर्ग में शिक्षकों की कमी के कारण वर्ग संचालन संबंधी सूचना दी जा रही है, जो सही नहीं है। विभागीय पत्रों द्वारा एवं संध्याकालीन भीसी में यह निर्देश दिया जा रहा है कि माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालय के शिक्षक प्रारंभिक विद्यालयों एवं प्रारंभिक विद्यालयों के शिक्षक अपनी क्षमता अनुरूप माध्यमिक, उच्च माध्यमिक वर्ग का संचालन कर सकते हैं। विभागीय पत्रांक तीन सौ उनतीस गौ दिनांक इक्कीस ग्यारह तेईस इस संबंध में द्रष्टव्य है, जिसमें माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षकों द्वारा फीडर एरिया के प्रारंभिक विद्यालयों में जाकर पढ़ाने का भी निर्देश है। अतः सभी प्रधानाध्यापक या प्रभारी प्रधानाध्यापक को निर्देश दिया जाता है कि किसी विषय वर्ग में शिक्षा की कमी होने पर विद्यालय में उपलब्ध शिक्षकों के द्वारा पठन पाठन की व्यवस्था को सुदृढ़ करने हेतु आवश्यकता अनुसार वर्ग नौ दस के शिक्षकों से वर्ग ग्यारह बारह, वर्ग ग्यारह बारह के शिक्षकों से वर्ग नौ दस में, वर्ग नौ दस के शिक्षकों से प्रारंभिक वर्गों में एवं प्रारंभिक वर्ग के शिक्षकों से उनकी क्षमता अनुरूप उच्च वर्गों में वर्ग संचालन कराएं। किसी भी परिस्थिति में वर्ग संचालन बाधित नहीं हो, इसे सुनिश्चित कराया जाए।
साथ ही वर्ग रूटीन में संबंधित शिक्षकों के नाम अंकित कर प्रत्येक शिक्षकों से कम से कम छः घंटे क्लास लेना सुनिश्चित किया जाए। जिला शिक्षा पदाधिकारी नालंदा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।